हेलो तो आज मैंने थोड़ी सी मीठी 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 स्वीट सी खीर बनाई है तो मैंने आप लोगों के साथ भी सेर किये सेवयों की खीर तो देखे मैंने थोड़ा सा इसमें घीर डाल दिया था अब उस हिमे में सेवया रोष्ट कर लूँगी तो बस मैंने सुचा आज कुछ मिठा हो जाए कुछ कुछी की बात नहीं है ऐसे ही बना लिया तो देखे मापके साथ सेर कर रहे हैं पूर अच्छी बनत हो गया है तो बस इसको मैं एक वर्तर में निकाल दूंगी और मैं इसमें दो या तीन गिलास अपनी साफ स्याफ बना सकते हो तो मैंने इसमें पानी थोड़ा सा यह डाल दिया है और तब तक इसको थोड़ा गरम करूंगी ज्यादा गरम नहीं करना है थोड़ा ही गरम करना जादा करने से क्या होता है है जब मिल्क पाउडर टालेगी तो इसके भूटी बन जाएगी तो हम थोड़ा सा गरम-पानी करना और देड़ा को प्log मुल्क फाउडर डाल दिया है तो सदोगे मिल्क पाउड है है इस एक def हमाज की सार्धा किता कि दूख से बना लिए ना कि on sendhya में से बनाना हैी तो मैंने आज इस इस पना लिए इसको भूर अच्नान्हुअ फिर म uniqueness कश इंग गाने का दोट्य के पूरा दूज्ड जन लग रहा है उदर तो इसको थोड़ा सा यलो कलर दिख रहा था और इधर देखो मैंने इस तरफ लगा दिया थोड़ा थोड़ा वाइट कलर लग रहा है और मैंने थोड़ा सा अलक बोल में निकाल दिया है दूद क्योंकि इसमें हम मिलाएंगे कॉस्टर्ड पाउडर तो आज हम कॉस्टर्ड की खीर बनाने वाले हैं यह से भी हम बनाते हैं लेकि मैंने आज हो सब अलक बना के देखे किसा लगता है तो भूर टेश्टी लगी थी कॉस्टर्ड पाउडर की खीर वह त अच्छी बनी थी तो मैंने वह अलग निकाल के रख दिया है थोड़ा सा उठंडा होने के बाद म में मिला कि हम इसमें डाल देंगे तो बस यह गरम हो चुका है मैंने इसमें से बैयां डाल दिये तो यह दिरे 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 अपना अच्छा सरूप ले लेगी बहुत एश्टी बने खीर तो देखे यह हो रही है कि अवाल कि आप दिया है तो वो बन चुकी है मैं इसमें अब थोड़ा सा ये कश्टड पाउडर मिला दूंगी अच्छे से घोल के इसमें देखे इसको अच्छे से में गोलना है मिलाना है यही तो इसमें गठी पड़ जाएगी तल नीचे भी लग सकता है नीचे लग जाता है तो मैंने वे लेना का कश्टड लिया है आप इसे कश्टड फूर कश्टड बना सकते हो कश्ट और लख आपने सांसे डाल सकते क्योंकि मिलक आउर्ड़री दित्वा होता है तो टुकुँ एमें में कम ही डानी ठीक है ज्यादा śama मित्या हो जाती तो में है इसम 그렇지 है मनाया था ढ 大जी में दाल दिया अब हम हम मिन्स ऐसे चेज़े कर दो खीर रेड़ी है आप भी बना कर देखिएगा वो टेस्टी बनती है कि जटपट बन जाती है इसमें कोई ज्यादा टाइम नहीं लगता है दूद की खीर बनाए तो फिर भी टाइम लगता है क्योंको इसमें चावल को थोड़ा हमें पकाना पड़ता है सेवया भूज जल्दी पक जाती है तो इसको हम थोड़ा सा रोष्ट करके बनाए तो और भी टेस्ट बनती है और अगर रोष्ट नहीं करे तो भी चलेगा कोई बास नहीं है तो देखो यह रेड़ी हो चुकी है मैंने इसमें वोल में निकाल लिया है तो देखिए बूर टेस्टी बनी आई आई प्रिकारी जी और आपको वीडियो पसंद आये तो प्रीज लाइक गीजिएगा